नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल के अंदर। कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। और यहाँ पर देखिए, हम आए हैं अपने जो टमाटर लगाए थे, अपना ही फार्म है ये। तकरीबन 10 से 12 आरी के अंदर हमने टमाटर लगाए थे, यानी आधे बीघे से थोड़ा ऊपर है। तो 10-12 बसवा ज़मीन के अंदर हमने टमाटर की फसल लगाई थी। तो हमने इसके ऊपर बांस के डंडे लगा के तार वार भी लगाए हैं। और जो ये पौधे थे यहाँ तक आए भी थे, लेकिन पाले से जल गए थे। वापस इसकी कटाई की थी हमने, दोबारा से इसमें फुटान आई है, आप देख सकते हैं। पूरे खेत के अंदर आप देख सकते हैं दोबारा फूटे। पूरे पौधों को हमने बिल्कुल दो दो इंच ऊपर से कटाई करने के बाद वापस इसमें फुटान आई है और उस पर अच्छा उत्पादन मिला है। चालीस रुपये किलो तक हमने मंडी के अंदर टमाटर बेचे हैं। तो यहाँ पर देखिए काफ़ी अच्छा फार्म है यहाँ पर। लेकिन अब क्या हुआ है कि अभी मई का महीना है और मई के अंदर काफ़ी तेज़ धूप होती है। चालीस से पैंतालीस छियालीस डिग्री तक तापमान हो गया है। और मैं आपको ये पौधा दिखाता हूँ अभी, ये देखिए आप, इसमें क्या हुआ, पूरा पौधा गर्मी से सूख चुका है। और जो टमाटर हैं वो भी आपको पास से दिखाता हूँ, वो भी सूख चुके हैं, बिल्कुल मुरझा चुके हैं। ये देखिए इस तरीके से कुछ हो चुके हैं, ये बिल्कुल ख़राब हो चुके हैं। तो अभी हमने इसको पानी देना बंद कर दिया है। और अभी क्या करें कि भाई इतना सारा तामझाम किया है, आप देख सकते हैं, बांस लगा के तार लगा के हमने यहाँ रस्सियाँ बांधी हैं इसको ऊपर चढ़ाने के लिए। तो हमारी ये मेहनत बेकार नहीं जाए और हम इसी जो सेट बनाए हैं हमने तैयार किया है, इसी को अगर हम दोबारा यूज़ करना चाहें तो कैसे करेंगे। तो फ़िलहाल मज़दूरों की सहायता से जो ये रस्सियाँ हैं इस तरीके से आप देखिए, इन रस्सियों को हम पौधे के वहाँ से इसको किसी चाकू से कटवा के इस रस्सियों को तो ऐसे ही छोड़ देंगे। और फिर ये जो सारे सूखे पौधे हैं टमाटर के, उनको बाहर निकलाएंगे यहाँ से। जो ये नालियाँ बनाई हमने, बेड तैयार की है, इन बेडों से सारे जो पौधे हैं इनको बाहर हटाएंगे यहाँ से इकट्ठा करके। और फिर ये नालियों में इसकी अच्छे से खुदाई करेंगे, हाथ से निराई गुड़ाई करेंगे। क्योंकि आप देख सकते हैं तकरीबन तीन या साढ़े तीन या चार फीट का तो मुश्किल है, तीन साढ़े तीन के आसपास गैप है यहाँ से। तो इसमें हम कल्टीवेटर नहीं कर सकते हैं। अगर करना हो कल्टीवेटर तो ये बीच वाला हमको हटाना होगा। ये जो दो डंड तीन डंडों के बीच में जो दूसरा डंडा है उसको हम इस वाली लाइन को हटाएंगे, तभी हमारा cultivation हो सकता है। जब तक हमें आठ से साढ़े आठ फीट की दूरी नहीं मिल जाती है तो उसके अंदर हम ट्रैक्टर चला सकते हैं, लेकिन कम दूरी है यहाँ पर, तीन से चार फीट की दूरी में हम कल्टीवेटर नहीं करेंगे। तो ये जो सारे प्लांट हैं इसको हम बाहर निकलाएंगे, फिर इसे खुदाई करेंगे और उसके बाद हम यहाँ पर सोच रहे हैं कि जब अपना जून, पंद्रह जून या बीस जून के आसपास हम इसमें गड्ढे बना के छोटे-छोटे उसमें सड़ी हुई गोबर की खाद डाल के इन सारे के अंदर हम तोरई लगाएंगे। और सारे तो नहीं, हम छः सात के अंदर तोरई लगाएंगे, बाकी के अंदर करेला है तो वो करेले के भी पौधे लगाएंगे और एक दो के अंदर लौकी लगाएंगे। तो क्या होगा कि बारिश के अंदर बेलें वाली जो सब्जी है वो ज़मीन पे आसानी से नहीं चलती हैं, पानी भरा होने से सड़ जाती हैं, तो उनको क्या ऊपर स्टैंड के ऊपर चलाना होता है। तो ये जो हमारे टमाटर का स्टैंड बना हुआ है और इन्हीं रस्सियों के हम वो जो बेलें हैं वो लपेट के इसके ऊपर लेके आ जाएंगे। और हमें ज़रूरत अगर लगी तो हम यहाँ से जो हमारी लाइनें हैं पूर्व से पश्चिम आप देख सकते हैं, तो इसके हम उत्तर दक्षिण भी ऐसे वायर फेंसिंग कर देंगे तो काफ़ी जाल बन जाएगा यहाँ वायर का। और उसके जाल के ऊपर अगर बेलें चलेगी तो बहुत ही अच्छी तरीके से चलेगी और जो ज़मीन के सतह पर रहने पर जो बीमारियाँ लगती हैं उन पौधों में, वो बीमारी इसके ऊपर आने से नहीं लगेगी। और हमने फ़िलहाल यही सोचा है कि जो हमने ये आधे बीघे से ऊपर का जो स्टैंड तैयार किया है, बांस का काफ़ी पैसे लगे हैं इसमें, मज़दूर की मेहनत भी लगी है, तो वो उनकी बेकार नहीं जाएं। और ये सिर्फ हमें ये सूखे हुए पौधे निकाल के अंदर से हाथ से निराई गुड़ाई कर दें तो सारी जो खरपतवार और, और भी दूसरे हैं वो हट जाएंगे। और उसके बाद हम इसके अंदर सब्जी लगा देंगे बारिश में, तो वो पूरा बारिश का सीज़न निकल जाएगा। हमें चार महीने सब्जी का उत्पादन मिलेगा और अच्छे दाम मिल सकते हैं। पहले कभी ऐसा लगाया नहीं, लेकिन फर्स्ट बार हम ऐसा जुगाड़ करेंगे यहाँ पर सब्जी का कि हमें अच्छा उत्पादन मिले और उसके सब्जी के लिए अलग से स्टैंड तैयार नहीं करना हो। तो यही स्टैंड हमारा जो सेट है वो ही आप देख सकते हैं, पूरा सेट हमें सब्जी में काम आ जाए। तो हम भी चाहेंगे कि भाई अच्छा उत्पादन मिले और आप भी अगर ऐसा सेट बना के रखा है टमाटर का तो उसमें से जो टमाटर के पेड़ है वो उखाड़ के बाहर डाल दें और उसमें सब्जी लगाएं। जून आप देख सकते हैं 20 जून या 15 जून बाद मानसून स्टार्ट हो जाता है, बारिश होना शुरू हो जाती है। तो जब थोड़ा टेम्परेचर में भी कमी आ जाती है, इतनी गर्मी नहीं होती है, फिर बारिश होती रहती है, बादल होते रहते हैं, तो उसमें इतनी गर्मी नहीं लगेगी, तो वो पौधे उग के तैयार होंगे पंद्रह बीस दिन बाद। तब तक बारिश का जो महीना है जुलाई अच्छे से चल जाएगा, फिर बारिश होना शुरू हो जाएगी तो आपकी सब्जी ऐसी गर्मी से कोई नुकसान नहीं होगा और आपको ऊपर रहेगी सारी बेलदार सब्जियाँ तो दवाई भी कम यूज़ करना होगा, उसमें बीमारी भी कम आती हैं। तो ये आपको कैसा लगा सारा आइडियाज़ अपने कमेंट में भेजिए और मिलिए हमारी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू, गुड बाय। और अपने मन में अगर और ऐसा ही कोई नया आइडिया है, नई ट्रिक है तो आप हमें कमेंट में भेजिए, हम उसके ऊपर भी आपकी वीडियो बनाएंगे और अच्छे अच्छे किसानों के पास भी हम लेके जाएंगे। फ़िलहाल अभी यहाँ पर हमारे पास वर्क बहुत है, अभी मुश्किल से वीडियो शूट कर पा रहे हैं, काफ़ी समय निकाल के वीडियो बनाना है अभी, क्योंकि हमारे फार्म पे बहुत सारा काम है, पेंडिंग पड़ा हुआ है। तो उसको हम जैसे हमने गेहूं की फसल को कटाई करने के बाद जो भूसा होता है उसको भर दिया है, छाँव के अंदर भी डाल दिया है। लेकिन क्या जो वो सारे जो फार्म है अभी उसके अंदर कल्टीवेटर निकालना है, पाटा वाटा लगाना है, समतल करना है और भी बहुत सारे काम है, इसकी सिंचाई करनी है सारी सब्जियों की, तो बहुत सारी काम है। तो वो उस काम को निपटाने के लिए समय लगता है और हम बाहर कहीं जा नहीं पा रहे हैं, सॉरी उसके लिए हम दूसरे किसानों से मिलवा नहीं पा रहे हैं आपको और उनकी खेती के कैसे करते हैं उन सारे आइडियाज़ नहीं दे पा रहे। लेकिन हम कोशिश करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा हम उनके पास जाएं और उनकी भी नॉलेज आप तक शेयर करें। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलिए नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, गुड बाय।